आज हम पहुँचे हैं अलवर के किर्शिय उपज मंडी में जहां लगातार सरसों की आवक जोरो पर है किसान अपने खेतों से सरसों लेकर किर्शिय उपज मंडी पहुच रही है हमारे साथ में जो यहां के जो वैपारी है उनसे हम जानना चाहेंगे कि आज सरसो के क्या भाव है किस भाव में सरसो भिकरी है कहा से सरसो आ रही है और क्या कहा पर जा रही है इस बारे में हमारे साथ में वेपारी है उनसे हम बात करते हैं कि सर आज मंडी में सरसो का राइवल कित्रा है मेरा नाम विजय कुमार है फरम जंगी राम विजय कुमार का मालिक हूँ अलवर जिले की मतलब मर्जो माल आ रहा है माला खेडा वेल्ट है बड़ोदम्यू वेल्ट है इधर अपने बामूली वेल्ट है इधर के किसान माल लेके आ रहे हैं अराइविल करीब है करीब 12-13,000 कि और भाव लगा 43-43,500 से लेके 51-100 रुपे तक सर्चो के बजार है मोश्चर गील के और तेल मात्रा के अनुसार तेल के बजार है और ये माल अधिकतर माल अपनी तेल मिलों में जा रहा है लोकल कुछ माल अभी जो खेड़तल की पर्चेजिंग यहां पर दो चार दुकानों पर चल रही है वहां पर जा रहा है भाकि सारह माल के नुसार अच्छा भाव में बिकडा और गीला माल की वज़य से थोड़े बजार अभी कम है जो सूखा आएगा यही माल अच्छे भाव में बिकेगा कितने मैंने तक चलना वाला है यह सरसो का तो पूरे साल चलेगा अभी जो प्रैसर रहेगा वह दो मेंन रहेगा जी हमारे साथ में यह वैपारी थे इन्होंने बताया कि जो आज मंडी में जो भाव है वो 3400 से लेकर और 500 तक के भाव है इसी तरह हम जब कल सब्दिक कल हम यह म उन्सों के बीच में थे